नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत सोनिया गांधी से। कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी की मुश्किलें लगातार बढ़ती चली जा रही है। ईडी ने जिस तरह उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया, उसके बाद देखने को मिला कि कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने एक बार फिर सड़क पर उतरकर प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। कांग्रेस पार्टी के तमाम बड़े नेताओं का, यहां तक कि कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी भी सड़कों पर उतरे और वो पार्टी के नेताओं के साथ मौजूद रहे और उन्होंने भी जमकर प्रदर्शन किया। इस बीच ये देखा जा रहा है कि जानबूझकर सोनिया गांधी को परेशान किया जा रहा है, जानबूझकर गांधी परिवार को परेशान किया जा रहा है, क्योंकि मोदी सरकार ये चाहती है कि विपक्ष को किसी भी तरह से कमजोर किया जाए। मोदी सरकार ये चाहती है कि विपक्ष को, गांधी परिवार को खास तौर पर टारगेट किया जाए। हालांकि इस बीच ये देखा जा रहा है कि सोनिया गांधी से जो है लंबी पूछताछ हो सकती है और कहीं ना कहीं जो स्थिति देखी जा रही है वो ये है कि कांग्रेस पार्टी के कई बड़े नेताओं को हिरासत में लिया गया, उन्हें जेल में डाला, जेल ले जाया गया और सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि आज लोकतंत्र खतरे में है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी के तमाम बड़े नेता कार्यकर्ता ये कह रहे थे कि हम शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन करना चाहते हैं, हम शांतिपूर्ण तरीके से अपनी बात कहना चाहते हैं, लेकिन सरकार ने उसका भी अधिकार नहीं दिया। सरकार ने क्या आदेश दिया है कि कांग्रेस पार्टी के जो नेता कार्यकर्ता जो भी हैं वो केवल अपने कार्यालय में ही प्रोटेस्ट कर सकते हैं, आप सड़कों पर नहीं उतर सकते। ब्रिटिश हुकूमत का आपको याद होगा, बहुत सारे ऐसे दर्शक हैं जो जानते होंगे उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले हमारे देश में ब्रिटिश हुकूमत थी। ब्रिटिश सरकार उस वक्त क्या करती थी कि आप सरकार के खिलाफ बात नहीं कर सकते, सड़कों पर प्रदर्शन नहीं कर सकते, आवाज नहीं उठा सकते। आज वही स्थिति देखने को मिल रही है कि आप मोदी सरकार से सवाल नहीं पूछ सकते, देश का जनता सवाल नहीं पूछ सकता, विपक्ष सवाल नहीं पूछ सकती है, युवा सवाल नहीं पूछ सकते हैं। यहाँ पर सरकार की तानाशाही नीति लगातार बढ़ती चली जा रही है। विपक्ष को जितना कमजोर किया जा रहा है, विपक्ष को जिस तरह से डराया जा रहा है ईडी के जरिए, एनसीबी के जरिए जरिए दरअसल सरकार क्या है वो आगामी समय के चुनावों को एक तरफा जीतना चाहती है। मोदी सरकार चाहती है कि विपक्ष अपना कोई कैंडिडेट ही खड़ा ना कर पाए, डर के मारा। तो डर का आज माहौल देखा जा रहा है, आज देश की जनता डरी हुई है। अब मैं अपने दर्शकों को एक बहुत बड़ी ये भी रिपोर्ट बता देता हूं कि 2014 के बाद से जो अब 2022 चला अभी तक हम देख रहे हैं कि इतने वर्षों के अंदर देश से, जी हां, हर साल लाखों की संख्या में भारत छोड़कर जाने वाले बड़े लोगों का नाम सामने आ गया। जी हां, माना यह जा रहा है कि हर साल लाखों लोगों ने भारत की नागरिकता को छोड़ दी है और भारत छोड़कर वो चले गए हैं, क्योंकि सरकार ने जो नीति अपनाई है ये नीति उन्हें पसंद ही नहीं आ रही, उन्हें क्या पूरे देश को पसंद नहीं आ रही है। तो यहाँ पर देखा जा रहा है कि सरकार जो आज जिस तरह से काम कर रही है, जिस तरह से हावी हुई पड़ी है, ऐसे में बहुत बड़ा जो नुकसान है वो देश की जनता को हो रहा है। और अगर यही रहा तो आने वाले समय में लोकतंत्र ही खत्म हो जाएगा, क्योंकि सरकार ने किसानों को, जनता को, विपक्ष को तो बोल ही दिया है, कुछ कहने से, अपनी आवाज रखने से आने वाले समय में हम देखेंगे कि ये घरों से निकलना भी बंद करवा देंगे। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।